जमानत दे गई है 15,000 के निजी मुचलके पर जमानत दे दी गई है ED के समझ न मानने के मामले पर ये जमानत दी गई है समझ ये दो पूरे मामले है एक ED के सामने समझ न होने का मामला है वहीं शराब आबसारी घोटाला मामला है तो यह जो जमानत मिली है वो ED के सामने पेच न होने के मामले में जमानत मिली है 15,000 के निजी मुचलके पर जो कि मानव भी इस वक्त की बड़ी अपडेट हमें बता रहे थे 15,000 के निजी मुचलके पर कम से कम एक मामले में अब अरवंद केजरिवाल को बेल मिल गई है ये इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट अर्विंद केरजिवाल को जमात मिल गई है 15,000 के निजी मुचलके पर जमाना दे दी गई है ED के समंस न मानने के मामले में ये जमाना दी गई है अर्विंद केरजिवाल को ED के ओर से आठ वार समंस भेजा गया लेकिन कोई न कोई बहाना दे कर कोई न कोई वजह बता कर अर्विंद केरजिवाल ED के सामने प्रस्तुत नहीं हुए थे और इसी पूरे मामले में अब 15,000 के निजी मुचलके पर अर्विंद केरजिवाल को अब जमानत मिल गई है बेल मिल गई है सीधा हमारे सयोगी आनंद का भी रुख कर लेंगे आनंद कम से कम ये जो दो केस थे उसमें एक केस में तो थोड़ी सी राहत मिलती हुए दिखाई दे रहे है बेल मिल गई या अर्विन केजिवाल को? बेल मिल गई या अर्विन केजिवाल को जो राहत मिली है उस मामले में उन्हें जमनत मिली है जो जानकारी अब तक मिल रही है जो सामने आ रही है ठीक है आनन बने रही है हमारे साथ आप हम एक बार मानो का भी दुख कर लेंगे पर लेकिन कोर्ट ने बाकी क्या कुछ चीज़े कही है उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए क्योंकि उसने इस पूरे मामले की जो दिशा है वो तै होनी है क्योंकि अर्विन केजिवाल दिल्ली के मुखिया है मुख्यमंत्री भी है और इसके साथ साथ उनकी देखरेक में यह सारा मामला हुआ है ऐसा इडी दावा करती रही है आनंद जो अर्विन केजिवाल की वकील है रमेश गुपता क्या कोई जानकारी इस बार में निकल कर सामने आई है कि उन्होंने क्या दलील दी है कोड के सामने देखिए कुछ देर के बाद जो रमेश गुपता है वो भी वहाँ पर मीडिया से बात करेंगे बताएंगे कि किस तरह की कूरी कोड के सुनवाई रही है लेकिन जो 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 जमानत मिली आनंद लोटेंगे आपके पास अर्वन केजिवाल के इस पूरे मामले पार हम सीधा प के पास का भी आनंद रमेश गुपता अर्वन केजिवाल के वकील के ओर से कोई जानकारी कोड में किस तरह की दलील दी गई देखिए अंकीता जो जानकारी आ रही कि रमेश गुपता अब बहच की सुरुवात करेंगे यहने कि अभी जो एक सो चहुत्तर की जो कारवाई थी जो कंप्लेंट फाइल कीती इडी ने उस मामले में जरूर अर्विन केजिवाल को रहत मिल गई है उन्हें 15,000 के बेल बॉ होगी तब यह तमाम चीज़त साफ हो पाएंगी कि किस तरह से रमेश गुपता जो अर्विन केजिवाल तरफ से पेश हुए वो क्या देखिए आनंद लॉटेंगे आपके पास की सीनियर रेटर विकरान हमारे साथ जुड़गे है विकरान जी अभी तो फिलहाल के लिए ब मुक्टमिंत्री को संबन किया है उसकी तामील नहीं हो पा रही है वो कोट में पेश जानबुचकर नहीं हो रहे है तो वो एक सिकायट किसी की तहत करवाई थी कोट में उस मामले में अर्विन पेश हुए उन्होंने बेल बॉन भरा तो कि यह समझे कि इस अपराद में केब केबल एक महीने की सजा और पांसुर उपे जुर्माने का प्रावधान है यह बेल लोगल बेल कोट के सामने बेल उन्हें मिल गई है अब वो अपने घर वापिस निकल गए है अब इस मामले के शिकायट पर बहस चलेगी दुनों पक्स अपनी जलीरे रखेंगे कि आखिर अ टा लुक नहीं है किसी भी सिकाह का तालुक नहीं है ति अभी भी अभीन-केज्रिवाल को समन कर सकती है दुबारा से उन्हें बुला सकती है लेकिन इस कोकर के सामने यह सवाल नहीं है कि अपराज के लिए शिकायत एडी की थी जिस मामले में अर्विन केजडिवाल ने पेश ओपर के बेल ले लिए अब इस मामले का ट्रायल चलेगा इसली अदालत में पूरी सुनवाई होगी पूरा ट्रायल चलेगा दोनों पर अपनी अपनी दलीरे रखेंगे उसके बाद जाक आपके पास लेकिने आनंद का भी रुक कर लेंगे आनंद ये तो एक अलग मामला है लेकिन में मामला जो है दिल्ली आबकारी शराब घुटाला मामला उस पर तो अभी भी अर्विन केजडिवाल की मुश्किलें बढ़ेंगी ही आगे ऐसा है क्या देखें अंकीता बिल्कुल जिस तरह से विकरान जी नहीं बताया वो कानूनी यही पहलू है कि जो 114 की कारवाई के लिए ED कोट पहुंची दी कंप्लेंट फाइल की थी उस वो एक जमानती अपरात था इसलिए अर्विन केजडिवाल को जमानत मिलके और वो निकल गए ले वो बार-बार संबन में पेश नहीं हो रहा है और अभी ED के बाद यह भी विकल्प है कि वो उन्हें 9 संबन या 10 संबन भी पूस्ताज के लिए भेश सकती है और देखेगी कि अर्विन केजडिवाल पूस्ताज में शामिल हो रहा है या नहीं हो रहा है अगर इन दो संबन पेश पास पेश पें अर्विन केज़िवाल पेश नहीं होते है तो एक तीसरी कम्प्यूप्यंट फाइल भी जो है वो राउज़ेधिन कोट में कर सकती है जैसे कि हमने देखा हेमन सोरेन के मामले में हेमन सोरेन की गिरपतारी की बाद भी एक कम्प्लेंट फाइल जो है वो ED ने कोड में फाइल करी थी कि एहमन सुरेन मुख्यमंत्री थे और वो ED की पूस्ताज में लगातार साथ आठ संबन के बावजूद भी पेश नहीं हो रहे थे तो यह कानूनी विकल्प है ED के पास भी है और अरविन केजरिवाल के वकीलों के पास भी है जिस तरह से जमनती अपराद है तो जमनत आजूने मिल गई है लेकिन अभी जो ED के संबन से उनसे अरविन केजरिवाल को रहत नहीं मिली है और अभी ED के पास विकल्प खुले हुए है वो कोड़ भी जा सकती है वो फिरसे अर्विंकेजृवाल को संबंस भी कर सकती है जे आनन्द ये तो हमने एडी के पैस कौन सा विकलिफ बाकर लेकिन मानोजार हमें अब यहीं समझाघाए कि आफ आफ़ Difृ और और खासकर अगर अरुवन्द केजरिवाल की बात करें, तो उनके पास क्या कुछ विकल्प दिखाई दे रहे हैं, किस तरीके से आगे बढ़ेगी अब आमाद्वी पार्टी? इस मामले में पार्टी ही नहीं है। और दिल्ली सरकार मनिससों दिया है, क्योंकि access policy उनके अधीन थी, उनके देखरेग़ में सारी बनी थी। हलांकि यह चर्चा जरूर चली थी किया मामले में अमाद्वी पार्टी को पार्टी बनाये जाए, या नहीं बनाये जाए। कोड ने का कि थीक है जवानटी वरण्ट आप बरिये और आप आप जबानत ले सकते हैं इसके बाद जो गुपता है जो वकील है अरविंद-केजिवाल के उन्होंने कहा कि केज़िवाल को जाने दिया जाए और बहस जारी रखी जाए और इसका विरोथ एडी ने नहीं किया उसके बाद अर्विंद केजिवाल वहां से चले गए और अब इस मामले पर पूरी बहस वहां पर चल रही है यह पूरा ट्रायल आगे चलता रहेगा लेकिन आमादी पाड़ी तरफ से लगातार यह जरूर कहा ग है बिल्कुल देखिए पी एमेले का जो मामला है वो इसी कोड में चल रहा है थूड़ी देर के बाद के कविता को वी पेश किया यहां पर जाएगा है और दो समंस पर क्या के कविता ने कोई जवाब नहीं दिया था इसके चलते का क्या को ग्रफतार किया गया है और बकाइ उनकी गिरफतारी की समय बियारेस के तमाम नेता कार्यकरताओं ने सरकारी काम में एजैंसी के काम में बादा पहुचाई है तो इन तमाम अब यह दूसरा पहलू है मामला एक ही है अब कारी नीतिका और इसमें थोड़ी देके बाद के पेशी भी इसी राव जवेनी कोड मे होनी है ठीक है मालाव एक बार आनंद का भी रुक कर लेते आनंद कोट में क्या कुछ हुआ है कोई जानकारी इस बारें में पॉइंट दर पॉइंट हमारी दर्श्कों को समझाए देखिए आरविन केजरिवाल आज कोट पहुँचे उनके जो वकीले रमेज गुपता वो कोट पहुँचे थे जो एडी के तरब से जो एडिस्नल सॉलिस्टेट जनरल थे वो कोट पहुँचे थे और उसके बाद वहाँ पर चुकी मैंने आपको पहले ही बताए कि यह जमन लगातार बता रहे हैं कि जो लिकर घोटाला है दिली आपकारी घोटाला जो है उसमें अरविन केजरिवाल को आठ सम्मन एडी की तरफ से भेजा जा चुके हैं अभी एडी के पास काफी विकल्प हैं वो वापस कोट जा सकती है वो नोवा सम्मन भी अरविन केजरिवाल को करेगी या आज कोट में किस तरी की दलील वो रखेगी एडी के तरफ से जो एडिसनल सॉलिसिटर जनरा हैं वो जनरा ने वो क्या-क्या बाते रखते हैं और रमेज गुपता जो है वो अर्वीन केजरिवाल तरफ से क्या दलीले रखेंगे इनके बाद ही आगे जो है कुछ र के मंतरी अर्विन केजरिवाल को 15,000 रुपए के मुचल के और एक लाग का सिक्योरिटी बॉन्ड पर बेल दे दी है आपसे थोड़ी दिर पहले अर्विन केजरिवाल पहुचे थे राउजवेनी कोट जहां उनकी पेशी हुई और उसके बाद उन्हें बेल दी गई है लेक में पेश होने से और अब जब पेश हुए है तो टाइमिंग पर सवाल आमाद्मी पार्टी खड़े कर रही है बिल्कुल देखे टाइमिंग पर सवाल खड़े किये हैं ये कहा गया कि लोग सबाद चुना बहुत नज़ीक है चुना प्रिचार में जाना है अर्विंद केजरिवाल चुना प्रिचार करेंगे इसलिए विए पी उनको रोकना चाहती ऐसे तमाम आरोब अर्विंद केजर जा-र्विंद केजरिवालों कि पहले और अभी यहां पर गाडियों को आगे नहीं जाने दीजार है तोड़ी दिर के बाद यहां पर होगी और पूलिस की यहां पर पूरी कोशिश यह है कि किसी भी तरीके से पॉलिटिकल जो कारे करता है उनको यहां पर ना आगे जाने दिया जाए प्रने तस्वीर दिखाएगा कि इस तरीके से लोगों को यहां पर उनकी पैचान जानने के बाद उनको आगे जाने दिया जा पुलिस की भी समस्य बढ़ जाती हैं और ऐसे में अब थोड़ी दिर के बाद अर्विंद केजरिवाल यहां से बेशक चले गे हो लेकिन अब इसी मामले में के कविता की पेशी हो नहीं है थोड़ी दिर के बाद के कविता को यहां पर लाया जाएगा उनका मेडिकल हो चुका है देररात उनको हैदरावास से यहां पर दिली लाया गया है मामला शराव नीती का मामला है जिसमें अर्विंद केजरिवाल आरूप भी जरूर नहीं है लेकिन क्योंकि वो अपने सरकारी निवास पर पहुंच गए है अर्विंद केजरिवाल कोट में पेश होने के बाद अर्विंद केजरिवाल कोट से निकलने के बाद अपने सरकारी निवास पर अपने घर पहुंच गए है अर्विंद के बाद वो अपने खेंझत पहा है